हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 11 का इंग्लिश हॉर्नबिल का third chapter discovering Tut the saga continues का हिंदी समरी। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। 5 जनवरी 2005 को शाम के 6 बजे थे जब तूतनखामुन की मम्मी सीटी स्कैनर में खिसकती हुई गई। इस सीटी स्कैनर को उसके विश्राम स्थान पर लाया गया था और इसका उद्देश्य था कि इस युवा शासक के विषय में सारी चिकित्सा रहस्यों को ढूंढना जो 3300 वर्ष पहले मरा था। उसके शव पर औषधियों का लेप करके उसे राजाओं की घाटी नामक राजसी कब्रिस्तान में दफनाया गया था। हावर्ड कार्टर नामक एक ब्रिटिश पुरातत्व ने कई वर्ष की निसफल जो तलाश होती है उसके उपरांत 1922 में तूत की कब्र खोज ली थी। इसमें संग्रहित जो सामान थे सर्वाधिक समृद्ध राजसी भंडार हैं जो अब तक पाया गया था। इस जो कब्र थी इसके साथ बहुत सारे जो सामान होते हैं, स्वर्ण मुद्राएं, उसको उसके अंदर रखा गया था। इसमें स्वर्ण की अत्यधिक आकर्षक मानव निर्मित वस्तुएं तथा दैनिक प्रयोग की वस्तुएं जैसे खेलने का बोर्ड, कांसे का उस्तरा, अंदर पहनने वाले वस्त्र, भोजन, शराब की पेटियां उसमें रखी गई थी। कार्टर ने पहले तो मिस्र के राजा के शव के साथ के खजाने की सूची बनाई, यानी कि उस ममी में जो जो खजाना था उसकी एक सूची बनाई गई। फिर उसने 300 पेटियों का निरीक्षण करना प्रारंभ किया। पहली वाली में एक मोटा वस्त्र था जो सरपत तथा जैतून के पत्ते, जंगली सेलरी, कमल की पंखुड़ियाँ तथा अन्न के साथ उगने वाले पौधों से बनी मालाओं से ढका हुआ था। इनसे सिद्ध होता था उसको मार्च या अप्रैल के महीने में दफनाया गया था। कार्टर तब कष्ट में फंसा जब वह मृत शरीर की ममी पे पहुंचा। अनुष्ठान में प्रयुक्त गोंद कठोर हो गया था। इसने तूत को ठोस सोने की सौ पेटी में पेंद में पक्का चिपका दिया था। छेनियों की सहायता से इसे ठोस बने हुए पदार्थ को हटाया गया। फिर ममी को इसमें से काटकर बाहर निकाला गया। कार्टर के व्यक्तियों ने ममी का सिर काटा तथा लगभग प्रत्येक बड़े जोड़ को अलग किया। जब उनका काम पूरा हो गया तो उन्होंने इस अवशेष को नर्म पदार्थ लगे हुए एक लकड़ी के संदूक में रेत के ऊपर रख दिया, जिनसे क्षति ढक गई। वैज्ञानिक के दल ने इसे वहां लेटा पाया। जाही हावस, जो मिस्र की पुरातत्व की सर्वोच्च सभा के महासचिव थे, उन्होंने कहा कि 1920 के दशक में कार्टर ने जो किया उसके कारण ममी बहुत खराब दशा में थी। पिछले कुछ दशकों में पुरातत्व शास्त्र में काफ़ी परिवर्तन भी आए हुए थे। अब यह धन को कम तथा जीवन की आकर्षक बातें तथा मृत्यु के पेचीदा रहस्यों पर अधिक ध्यान देता था। यह चिकित्सा तकनीक सहित अधिक परिष्कृत और जो औजार होती है उनका प्रयोग किया करता है। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में शरीर रचना के एक प्रोफेसर ने मम्मी का एक्सरे चित्र लिया। उसने एक चौंकाने वाला तथ्य उजागर किया। छाती की हड्डी तथा सामने की पसलियां गायब हैं। अब दो प्रश्न का उत्तर पाने के लिए कंप्यूटर तकनीक द्वारा जांच के लिए चित्र निकाले गए। पहला कि वो कैसे मरा तथा दूसरा अपनी मृत्यु के समय वो कितने वर्ष का था। जांच की रात श्रमिक तूत को उसकी कब्र से संदूक में ले गए। वह एक ढलान तथा सीढ़ियों तथा बाहर लहरदार रेत पर चढ़े। फिर वे पानी द्वारा चलने वाली लिफ्ट पर चढ़कर एक गाड़ी में पहुंचते हैं। इस गाड़ी में जांच की मशीन थी। प्रारंभ में कूलर के पंखे में रेत आने के कारण कुछ समस्या हुई। फिर कुशल कर्मचारियों ने मम्मी के सिर से अंगूठे तक तीन आयाम के चित्र लिए। 1700 डिजिटल प्रणाली की एक्सरे छवियां लंबे बल समकोण के कटाव में ली गई। तूत के सिर की जांच 0.62 मिलीमीटर के टुकड़े में की गई ताकि इसके पेचीदा बनावट का विवरण सही दर्ज किया जा सके। इसी प्रकार तूत के पूरे शरीर का विवरण लिखा गया। फिर विकिरण विशेषज्ञ, अपराध शास्त्र के वैज्ञानिक तथा शरीर रचना विशेषज्ञ गुप्त रहस्यों को ढूंढने लगे। एक कुशल तकनीक कारीगर ने कंप्यूटर के पर्दे पर तूते की आश्चर्यजनक छवियों को भी दर्शाया था। बिखरे हुए चमकदार बिंदुओं को एकत्र करने से भूरे बालों वाले एक सिर का आकार बनता गया। तकनीकी कारीगर ने इसे प्रत्येक दिशा में घुमाया तथा उसे टेढ़ा भी किया। गर्दन रीढ़ की हड्डी के टुकड़े बिल्कुल स्पष्ट उभरे हुए दिखाई दे रहे थे। अन्य आकृति में एक हाथ पसली के कई कोण से दृश्य तथा खोपड़ी की तंग लंबाकार छवि थी। ज़ाही हवास मुस्कुरा रहा था। उसने यह देखकर चैन की सांस ली कि कुछ भी गंभीर रूप से अब तक नहीं बिगड़ा हुआ है।
दोस्तों, इस फिगर में हम लोग देख सकते हैं राजा तूत का जो थंब था उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। इस फिगर में उनके बारे में यहाँ पे दिखाया गया है कि चित्रकार ने किस तरह से उनकी आकृति को उभरा था। तो फ्रेंड्स, यह था इस चैप्टर का हिंदी समरी। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।